वीडियो लाइक जरूर कर लिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरण सब्सक्राइब कर लिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहें यूटूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला अगला सवाल है कि निम्लिखित कत्नों पर विचार कीजिए और उप्रोक्त में से कौन सा कथन सही नहीं है मतलब गलत वाला कौन सा है ये बताना है पहला स्टेट्मेंट कि भारत देश जंबू दीप का दक्षडी भाग था ठेक दूसरा स्टेट्मेंट है कि मत से पुराड तु सब्द का प्रयूग किया फिर है प्राचीन भारत का इतिहास लिखने का सबसे पहला प्रयाश जो है वो इरानियों ने किया था तो बताना है गलत कौन सा है तो इसमें देखिए गलत है आपका आप्शन C सही उत्तर है दूसरा स्टेट्मेंट गलत और चौथा स्टेट के बारे में देख लेते हैं तो देखे मत से पुरार नहीं ये विश्णु पुरार है विश्णु पुरार में बताया गया है कि समुद्र के उत्तर में और हिमाले के दक्षिड में जो देश स्थित है वो भारत है और दूसरा कि प्राची नितिहास लिखने का सबसे पहला प्र अगला सवाल दिया गया है कि संक्राचार ये द्वारा इस्थापित चारो मठों को सूची एक और सूची दो से मिलान करना है ठीक है तो बद्रीनाथ में क्या है बद्रीनाथ है आपका ज्योतिर मठ ठीक है फिर उसके बाद द्वारिका क्या है द्वारिका शार्दा मठ है उत्तर में यानि सबसे उपर उत्तर में था आपका जोतिर मठ ठीक है उसके बाद पश्चिम में पश्चिम में है सार्दा मठ पूर में है गोवर्धन मठ और उसके बाद दक्षड में है आपका स्रिंगेरी मठ ठीक है स्रिंगेरी मठ तो इस तरीके से चार मठ थे ये देख लीजिएगा most important ये एक्जाम में भी कई बार पूछा गया है इसको एकदम याद कर लीजिएगा अगला फिर अगर फिर से यह दिया गया है कि निम्लिफित कत्नों पर आपको विचार करना है और बताना है कि कौन सा कथन है जो सही नहीं है कौन सा कथन सही नहीं है तो पहला है कि कलहर ने राश्तरंगिनी पुस्तक लिखी है मतलब राश्तरंगिनी के राइटर हो गए कलहर फिर है अलबरूनी के बारे में अलबरूनी भारत मुहम्मद गोरी के साथ आया था ठीक है ये काट दिजे तो इसमें गलत कौन सा है गलत है देखिए statement केवल दो ये तो बिल्कुल सही है राज तरंगनी के लेखक हो गए कलहड इंडिका के लेखक हो गए मेगस्थनीज और 1784 में बेंगॉल एसियाटिक सोसाइटी के अस्थापना की थी विलियम जोन्स ने अब दूसरा statement गलत कैसे है उसके बारे में देख लीजे कि देखिए अलबरूनी का जन्म हुआ था 973 में खवारिजम में और वह जो है मुहम्मद गज्णवी के साथ भारत आया था अब अलबरूनी की पुस्तके देखे जो एक्जाम में पूछी जाती है यह है किताब लहिंद या फिर तहकी के हिंद इसके किताब नाम की इसने किताब लिखी थी अलबरुनी ने अब आगे बढ़ते हैं अगले सवाल के तरफ अगला सवाल दिया गया सूची एक को सूची दो से आपको मिलाना है ठीक है बुक्स हैं राइटर के नाम केपी जैसवाल के पी जैसवाल की बुक है हिंदू पॉलिटी याद कर लिजेगा V.A. Smith की बुक है अरले हिश्ट्री ओफ इंडिया जो की बहुत बार एक्जाम में पूछा जा चुका है V.A. Smith, अरले हिश्ट्री ओफ इंडिया फिर उसके बाद है के अ नीलकंड सास्त्री इनके भी बुख है A History of Ancient India ये भी बहुत important और R के मुखरजी की है इंदू civilization ये चारो बुख लिश्ट बना रेजेगा अपनी notes में बहुत important है हमेशा exam में पूछी जाती है option A यहाँ पर सही है अगला सवाल वेदांगों की संख्या कितनी है बहुत easy वेदांग कितने हैं वेदांग है कुल 6 ठीक है अब उनके बारे में भी देख लेते हैं तो देखें वेदे को ठीक ढंक से समझने के लिए वेदांगों की रशना की गई ठीक है और इनकी संख्या 6 है अब वो देख लेते हैं सबसे पहले है सिक्षा सिक्षा क्या है स्वर विग्यान है कल्प है कर्मकांड व्याकरन जानी रहा है आप ग्रामर है निरुक्त क्या होता है यह होता है व्यूत्पत्ति विग्यान चंद उसके बार जोतिस क्या है खगोल विद्यान ठीक है इस तरह सबसे पहले बाढ़भट ने रचना की ठीक फिर विलहर ने विक्रमा देव चरित की रचना की चंद्रबरदाई ने पृत्वी राजरासों की रचना की और हेम चंद्र ने भोज प्रबंद्र की की रचना की है तो आपको बताना है कि कौन सा कथन सही है तो यहां पे देखे पहला सही है बाड़भट ने हर शरित के रशनाकार कौन है बाड़भट हैं विक्रमा देव चरित के हैं विलहर्ड पृत्वी राजरासों के चंद्र बरदाई ठीक है लेकिन हीम चंद ने भोज प्रबंध की नहीं बलकि कुमार पाल शरित नामक पुस्तक की रशनाकी है ठीक है हीम चंद्र हो गए कुमाल पार शरित के रशनाकार अब यहां पर सवाल आता है कि भोज प्रबंध के रशनाकार कौन हैं तो यह हैं विल्लाल ठीक है तो यहां पर देखे आपको छे पुस्तक हैं और उन और और भारत कौन आया था था भाई यह सभी भारत आया थे अब इनके बारे में देख लेते हैं देखें फाहयान की अगर बात करें तो यह चंद्रगुप्त विक्रम अधित्ति के दरबार में 335 से लेकर के 415 इस्वी के बीच में आया था सन अगर नहीं याद कर पा रहे हैं तो याद कर लीजिए फाहयान जो है वो चंद्रगुप्त विक्रमा दित्ति के दरबार में था फिर है फिर संग यूंग की अगर बात करें तो यह 518 इस्वी में भारत आया और तीन वर्स की य से और उसने यात्रा वृतान सीऊ की नाम से प्रशिद्ध है थीक है रेन सांग का यात्रा वृतान किस नام से है आपका यू ऑन चुण ठीक है तो यह की नाम से प्रशिद्ध है अब आगे बढ़ते हैं और दूसरा ह संग याद कर लीजिएगा हर्स के समय में भारत आया था फिर उसके मित्र ने वीली ने हुए इनसांग की जीवनी लिखी है और इत्सिंग की अगर बात करें तो ये 671 में भारत आया था और अपने विबरण में नालंदा विस्व विद्याले, विक्रम शिला विद्याले और तथा अपने समय, उस समय के भारत का ज्यादा इंपोर्टेंट है आपके एक्जामें ऐसे भी डारेक्ट पूछा जा सकता है कि कौन सा चीनी यात्री था जिसने नालंदा विसुविद्याले विक्रम सिला विसुविद्याले का वड़न किया था तो याद रखेगा वो था इत्सिंग ठीक है तो यह देख लिए आ आजका हमारा आखरी सवाल रहे गा कि भारती प्राग्यातिहास को उध्घाटित करने का स्रे किसे जाता है! भारतिय प्राग्यातिहासिक को उद्घाटित करने का स्रे किसे जाता है डॉक्टर प्राइम रोज, सर मॉर्टिमर वीलर, सी एल करलाइल और सर जॉन मॉर्शल तो किसको जाता है यह जो स्रे है यह डॉक्टर प्राइम रोज को जाता है ठीक है क्योंकि उन्हों उसने 1842 में करनाटक के रायचूर जिले के लिंगसूर नामकस्थान में प्राग्यातिहासिक आउजारों की खोज की थी ठीक है डॉक्टर प्राइम रोज इनकी खोज भी मोस्ट इंपोर्टेंट है याद कर लिजेगा रायचूर के लिंगसूर नामकस्थान पर प्राग्यातिहासिक आउजारों की खोज की थी और इसको प्राग्यातिहास को घाटित करने का स्रे भी डॉक्टर प्राइम रोज को जाता है तो यह रहे आपके प्राची नितिहास के 10 MCQ आई होप आप लोगों को पसंद आए होंग प्राग्यातिग्डितॉ